इस क्लास, I am शर्षी चोहान, यूर हिंदी टीचर, बच्चे आज हम निमन्द करेंगे मॉबाइल फोन के लाब और हानिया, जैसे बच्चे आप जानते हों कि मॉबाइल से हमें लाब भी मिलता है, कि हम ओनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं, इससे हमें बैंक जाने के चुछ भ पूरा दिन फोन में लगे रहते हैं, इससे क्या होता है, उनकी नीद में कमी होती है, सरदर्द होता है, तो ये बच्चे नुकसान भी है इसके, चलो आज हम ये मॉबाइल फोन के लाब और हानिया करते हैं, जैसे बच्चे, आज कल सभी के पास मॉबाइल फोन उपलब्ध है विज्ञान कई अविस्कारों में से मोबाइल एक अनोखा अविस्कार है मोबाइल से सिर्फ हम कोल ही नई पल की संदेश भेज सकते हैं मोबाइल के द्वारा हम अंगिनित कारिय कर सकते हैं पुराने समय में सिर्फ लेड लाइन फोन हुआ करता था आप बचे जानते हो कि बहुत ही कम होते थे और वो लेड लाइन हुआ करता था जिसकी मदद से लोग सिर्फ बाते करते थे टेलिफोन की सबसे पहली खोज घ्राम बेल नहीं की थी लेकिन समय के साथ साथ mobile phone का अविसकार हुआ mobile phone की बीना लोग अपने जीवन की कलपना नहीं कर सकते है mobile phone ने हमारे जीवन को आसान बना दिया है अब अच्चे इसकी कुछ लाब है फाइदे mobile phone को हम कहीं भी लेकर जा सकते हैं जानते हैं चोटा mobile होता है छोटा होता है इसको हम कहीं भी जेब में डालकर ले जा सकते हैं मॉबाइल में कई सारे apps उपलब है इनमें online payment करने के लिए भी apps है जिसकी सहता से हम असानी से पैसो का ढूपतान कर सकते हैं इसके लिए हमें bank जाने की जरुरत नहीं पड़ती यह सारे पेमेंट करने के एप सुरक्सित होते हैं मोबाइल फोन द्वारा हम सब हम जब चाहिए फोटो खीश सकते हैं अपने यादगार पलो को मोबाइल फोन के कोई भी कैलकुलेशन मोबाइल के कैलकुलेटर द्वारा असानी से की जा सकती है मोबाइल पर कई सारी सुविधाएं हैं जिसमें कलंडर, आलार्म घड़ी, टाइमर सामिल है अब अच्छे मोबाइल के हानी अर्थात नुकसान मोबाइल का अतियदिक इस्तमाल सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है मोबाइल से निकलने वाले हानी कारक, रेडिशन, सेहत के लिए अच्छे नहीं होते हैं आज कल लोग रात में सोने से पहले भी मोबाइल फोन पर सकरिये रहते हैं इससे नेंद की कमी और सरदर इत्यादी हो सकता है मोबाइल के ज़ादा इस्तमाल से हमारे कानों पर बुरा असर पड़ता है युवाओं में मॉबाईल फौन का पागलपन देखा जा सकता है मॉबाईल फौन के बिना वहे जी नहीं सकते हैं मॉबाईल का सही और स्विमित उपयोगी लोगों के लिए अच्छा है तो बच्चे जैसे कि हमने ये निमत पढ़ा कि इसमें मॉबाइल के फाइदे भी है और नुकसान भी है बच्चे ये वाला कारिया आपको हिंदी गिरामर की नोटबुक में करना है आज की डेट डालकर सुन्दर राइटिंग में और इसको बच्चे याद भी करना है आपको वैसे आप जानते ही हो कि मॉबाइल से हमें लाब क्या होते है नुकसान क्या होते है इसको आप बना कर भी लिख सकते हो इस निमत को थैंक यू